नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Class 12 NCERT polity की किताब चल रहा था, chapter 2 the end of bipolarity चल रहा है। तो पिछले क्लास में हमने कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ शॉक थेरापी के बारे में डिस्कस किए, किस तरह International Monetary Fund, World Bank जैसे financial institutions post Soviet Union countries को कैपिटलिस्ट इकोनॉमी में कन्वर्ट करने की कोशिश किया और किस तरह वो शॉक थेरापी का नेगेटिव इंपैक्ट्स हुआ, किस तरह वो एक डिसास्टर बन गया, वो सब के बारे में हम इन डिटेल डिस्कस किए थे। तो आज का टॉपिक है टेंशन्स एंड कॉन्फ्लिक्ट्स। ये क्या है, देखिए, सोवियत यूनियन के डिसइंटीग्रेशन के बाद अलग-अलग पोस्ट सोवियत यूनियन कंट्रीज में इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहा था। कुछ बॉर्डर्स को लेके इशू चल रहा था, कुछ रीजन के ओनरशिप को लेके इश्यूज चल रहा था, कुछ जगहों में गवर्नमेंट के अगेंस्ट प्रोटेस्ट चल रहे थे। तो बेसिकली सिविल वार टाइप का चल रहा था अलग-अलग कंट्रीज में। बेसिकली मैं पोस्ट सोवियत यूनियन कंट्रीज की बात कर रहा हूं। तो वो सारे टेंशन्स एंड कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में इधर मेंशन्ड है। तो शुरुआत करते हैं। Most of the former Soviet republics are prone to conflicts and many have had civil wars and insurgencies. Complicating the picture is the growing involvement of outside powers. तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि पोस्ट सोवियत रिपब्लिक्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था और उसी कॉन्फ्लिक्ट्स को और कॉम्प्लिकेट करने के लिए आउटसाइड पावर्स का भी इन्वॉल्वमेंट था। तो हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले in Russia two republics Chechnya and Dagestan have had violent secessionist movements. सबसे पहले चेचनिया एंड दागिस्तान का लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूं। ये रशिया का मैप है, रशिया का सथेन साइड में है दोस्तों बेसिकली चेचनिया एंड दागिस्तान। ये मैप देखिए आप, इधर आपको दिख रहा है चेचनिया एंड दागिस्तान। तो 1991 के बाद अलग-अलग रिपब्लिक्स को इंडिपेंडेंस मिल गया बेसिकली यूएसएसआर से। यूएसएसआर तो डिसइंटीग्रेट हो चुका था। तो चेचनिया एंड दागिस्तान एरिया के जो लोग हैं ना, वो बोलने लगा हमें भी इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें ये रशिया के साथ नहीं रहना है। तो आप इस मैप से देख सकते हो दोस्तों, ये सथेन रशिया में आता है। तो इधर इस्लामिस्ट पॉपुलेशन भी ज्यादा थे। वो बोलने लगा हमें रशिया के साथ रहना नहीं है, हमें भी इंडिपेंडेंट कंट्रीज बनना है। तो ये प्रॉब्लम चल रहा था चेचनिया एंड दागिस्तान में। Moscow's method of dealing with Chechen rebels and indiscriminate military bombings have led to many human rights violation but failed to deter the aspirations of the independence. आप देखिए दोस्तों, रशिया मानेगा क्या? बिल्कुल नहीं मानेगा। रशिया बोला आप हमारे पार्ट हो, हमारे साथ रहो, आपको इंडिपेंडेंस हम नहीं देंगे। तो जब भी ज्यादा प्रोटेस्ट हो रहा था ना, रशिया इधर बॉम्ब्स वगैरह गिरा देता था। देखिए दोस्तों, मैं आपको केवल एक ब्रॉड पिक्चर दे रहा हूं कि इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे, इस तरह के टेंशन चल रहे थे पोस्ट सोवियत यूनियन रिपब्लिक्स में। वैसे देखा जाएगा तो ये चेचनिया दागिस्तान वाला जो इश्यूज वगैरह है वो बहुत बड़े टॉपिक है, पर आप ही के लिए आपको इतना ही समझना है। एडवांस्ड क्लासेस में जब हम वर्ल्ड हिस्ट्री डिस्कस करेंगे तब ये सब के बारे में हम इन डिटेल देखेंगे। अभी के लिए बस आप इतना ही समझ लीजिए कि सथेन रशिया में बेसिकली चेचनिया दागिस्तान में टेंशन एंड कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था बेसिकली इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस के लिए, और रशिया मान नहीं रहा था। रशिया हमेशा इन सारे प्रोटेस्ट को सप्रेस करता था।
अगर सेंट्रल एशिया की बात करें तो Tajikistan witnessed a civil war that went on for 10 years till 2001। देखिए यूएसएसआर डिसइंटीग्रेशन के बाद तजाकिस्तान भी एक सोवरेन रिपब्लिक बन गया था, तो उधर भी 10 साल के लिए सिविल वार चला दोस्तों। ये कोई छोटा मोटा सिविल वार नहीं था, कम से कम 60,000 लोगों का डेथ हुआ था इन सिविल वार्स में। हुआ क्या था दोस्तों, सबसे पहले तजाकिस्तान का लोकेशन आप देखिए, यूएसएसआर का सबसे साउथ ईस्ट पोर्शन था तजाकिस्तान। तो जैसे यूएसएसआर का डिसइंटीग्रेशन हुआ, तजाकिस्तान में भी गवर्नमेंट बनना शुरू किया। तो तजाकिस्तान का प्रेसिडेंट बन-, बनने के लिए अलग-अलग पार्टी के लोग आपस में लड़ने लगा। इलेक्शंस हुआ, इलेक्शंस में एक प्रो कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर इलेक्ट होके आया और वो प्रेसिडेंट भी बने। ऑब्वियस ही बात है, दूसरी जो अपोजिशन पार्टीज थे उन्हें ये अच्छा नहीं लग रहा था। तजाकिस्तान में प्रॉब्लम क्या है ना, अलग-अलग सेक्स के लोग हैं जो अपना रिप्रेजेंटेटिव चाहते थे एज ए प्रेसिडेंट। तो काफी सारे अपोजिशन हुआ, पावर के लिए बेसिकली उधर फाइट चल रहा था आपस में। तो ये सिविल वार चल रहा था तजाकिस्तान में। फिर अगर आप अजरबैजान की बात करें, In Azerbaijan's province of Nagorno-Karabakh, some local Armenians want to secede and join Armenia. वैसे ये नागोर्नो कराबाख तो रीसेंट इशू है दोस्तों, आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में वार हुआ था 2021 में। सबसे पहले आप आर्मेनिया और अजरबैजान का लोकेशन देखिए, इधर आपको दिख रहा है दोस्तों आर्मेनिया और अजरबैजान दोनों नेबरिंग कंट्रीज है। अब आप ये मैप देखिए, थोड़ा सा और क्लियर आपको दिख रहा है, ये अजरबैजान है, ये आर्मेनिया है। अब अजरबैजान का वेस्टर्न साइड में आर्मेनिया बॉर्डर में एक एरिया है दोस्तों, नागोर्नो कराबाख। अब ये नागोर्नो कराबाख में जो लोग हैं ना, वो एक्चुअली आर्मेनिया के साथ रहना चाहते हैं, क्योंकि इनकी जो एथनिसिटी है वो आर्मेनिया के साथ मिलते हैं, पर नागोर्नो कराबाख एरिया अभी के हिसाब से अजरबैजान के पास है, ठीक है। तो नागोर्नो कराबाख रीजन को लेके इश्यूज चल रहा था, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में। एक्चुअली बात यह है दोस्तों, ये जो नागोर्नो कराबाख एरिया है ना, it is rich in oil and gas resources. ये एरिया मिलने से कोई भी कंट्री को फायदा ही होगा। वैसे पोस्ट सोवियत रिपब्लिक्स में जितने भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था ना, उसमें मैक्सिमम जो है इस तरह के oil and gas resources rich areas के लिए था। अगला है Georgia. The demand for independence has come from two provinces resulting in a civil war. Two provinces लिखा है, कौन कौन सा है ये तो लिखा नहीं है, मैं आपको दिखा देता हूं। ये जॉर्जिया का मैप है दोस्तों, ऊपर आपको रशिया दिख रहा है, नीचे टर्की, आर्मेनिया, अजरबैजान दिख रहा है। तो जॉर्जिया में टू प्रोविंसेस में सेपरेटिस्ट मूवमेंट चल रहा था। बेसिकली उनका डिमांड ये था कि उन्हें सेपरेट होना है, इंडिपेंडेंस चाहिए। एक था अबकाजिया, एक था ओसेटिया। तो अबकाजिया एंड ओसेटिया में सेपरेट मूवमेंट्स चल रहे थे। फिर देखिए, there are movements against the existing regimes in Ukraine, Kyrgyzstan, Georgia etcetera. आप देखिए बात यह है दोस्तों, जैसे सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हो गया, 15 कंट्रीज को इंडिपेंडेंस मिल गया था और नए नए गवर्नमेंट्स बन रहे थे। अब वो भी सी बात है दोस्तों, एक नया इंडिपेंडेंट कंट्री में गवर्नमेंट कौन बनाएगा इस बारे में काफी ओपिनियन डिफरेंसेस हो सकता है। तो जैसे एक गवर्नमेंट बन जाएगा तो उसके अगेंस्ट काफी प्रोटेस्ट भी होगा, क्योंकि सबको पावर चाहिए। तो काफी सारे रिपब्लिक्स में एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट्स के अगेंस्ट काफी सारे मूवमेंट्स देखने को मिला, जैसे कि यूक्रेन में, किर्गिस्तान में, जॉर्जिया में।
And countries and provinces are fighting over river waters also. देखिए और एक प्रॉब्लम ये हुआ कि पहले तो सब एक साथ थे, अब जब इंडिपेंडेंट बन गए तो अलग-अलग रिवर्स है जो अलग-अलग कंट्री से बहती है। अब देखिए रिवर वाटर यूसेज को लेके इश्यूज तो अभी भी चलता है काफी सारे कंट्रीज में, कंट्रीज के अंदर स्टेट्स के बीच में रिवर वाटर शेयरिंग को लेके इश्यूज चलता है। India का एग्जाम्पल ले लीजिए, कितने वाटर डिस्प्यूट्स है, और India और बांग्लादेश के बीच में तीस्ता रिवर को लेके इश्यूज है, ब्रह्मपुत्रा रिवर को लेके इश्यूज है, है कि नहीं। तो उसी तरह काफी सारे रिवर्स को लेके भी इश्यूज चल रहा था अलग-अलग कंट्रीज के बीच में। All this has led to instability, making life difficult for ordinary citizen. देखिए इसमें सबसे सफर कौन कर रहा था, जो ऑर्डिनरी सिटीजन है, जिनको ये सबसे मतलब नहीं था। तो बेसिकली 1991 में सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेशन के बाद भले सारे कंट्रीज को इंडिपेंडेंस मिल गया, तो ये सारे प्रॉब्लम्स, टेंशंस, कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह चल रहा था। Now the Central Asian republics are areas with vast hydrocarbon resources which have brought them economic benefit. Central Asia has also become a zone of competition between outside powers and oil companies. अब देखिए सेंट्रल एशिया में क्या हो रहा था, मैंने आपको पिछले क्लासेस में बताया था कि सेंट्रल एशिया में रिच हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेस है, बेसिकली ऑयल, गैस सब कुछ है। तो सेंट्रल एशिया एक जोन ऑफ कंपटीशन बन गया था outside powers and oil companies के। बेसिकली चाइना की तरफ से आ रहे थे, रशिया की तरफ से लोग आ रहे थे इधर के रिसोर्सेस को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। The region is next to Russia, China, Afghanistan, Pakistan and close to West Asia also. Map आप देखिए दोस्तों एक बार, ये जो पांच कंट्रीज है, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kyrgyzstan and Tajikistan, इन्हें सेंट्रल एशियन कंट्रीज बोलते हैं। तो इनके अगल बगल में कौन कौन से कंट्रीज आप देख ही सकते हो दोस्तों। नॉर्थ में रशिया है, ईस्ट में चाइना है और अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, ईरान है, ठीक है। तो ये सारे कंट्रीज में जितने ऑयल कंपनीज वगैरह थे ना, वो सेंट्रल एशियन कंट्रीज में इंटरेस्टेड थे। क्यों? Oil and natural gas resources के लिए। Now, after 11 September 2001, US wanted military bases in the region and paid the governments of all Central Asian states to hire bases and to allow airplanes to fly over their territory during the wars in Afghanistan and Iraq. 9/11 terrorist attacks के बारे में आपको पता है, अलकायदा के टेररिस्ट वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और पेंटागन को डिस्ट्रॉय किया था। तो इसके बाद United States of America Iraq and Afghanistan को इन्वेड किया था। ये सब बातें आपको पता है दोस्तों। अब यूएसए का ज्योग्राफिकल लोकेशन आप सबको मालूम है, काफी वेस्टर्न साइड में है। तो इन्हें अगर इराक और अफगानिस्तान जैसे कंट्रीज को इन्वेड करना है तो आसपास में कई मिलिट्री बेसेस सेटअप करना था। तो यूएस इन सेंट्रल एशियन कंट्री के, कंट्रीज के पास गए और उन्हें पैसे पे किए, बोला कि हमें इधर मिलिट्री बेसेस सेटअप करना है और हमें इन सारे कंट्रीज के ऊपर से फ्लाई करने का, बेसिकली जो फाइटर प्लेन्स है वो सब फ्लाई करने का परमिशन चाहिए। अब परमिशन फ्री में तो नहीं मिलेगा, तो इन सारे कंट्रीज को पैसे पे किया। बेसिकली यूएस का बस मतलब यह था इधर मिलिट्री बेसेस वगैरह सेटअप करके ईरान एंड अफगानिस्तान को इन्वेड करना।
पर देखिए ये बात रशिया को अच्छा नहीं लगा। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, रशिया के हिसाब से ये सारे जो कंट्रीज है ये सब एस्ट वाइल यूएसएसआर के पार्ट थे, इन्हें तो रशिया की बात सुनना चाहिए। रशिया और यूएसए के बीच में रिलेशनशिप इतने अच्छे नहीं थे, आज भी नहीं है, ये बात आपको मालूम है। तो अगर यूएसए इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज को पैसे पे करके इधर मिलिट्री बेसेस सेटअप करेंगे, इससे रशिया को भी थ्रेट हो सकता है ना। तो ये भी एक टेंशन चल रहा था दोस्तों उस वक्त। अगला है चाइना। अब इधर आप चाइना देख रहे हो, चाइना भी बॉर्डर शेयर करता है ना कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान के साथ। अब चाइना में जो ऑयल कंपनीज थे उन्हें भी इंटरेस्ट था सेंट्रल एशियन कंट्रीज में only because of oil resources. तो चाइना भी पहुंच गए, चाइना भी बॉर्डर में कई सारे ऑयल कंपनीज वगैरह सेटअप करना शुरू किया। ये भी एक टेंशन बढ़ रहा था। तो कुल मिला के मेरा कहने का मतलब है सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स में भी काफी कॉन्फ्लिक्ट्स और टेंशन चल रहा था, ये सब रीजंस की वजह से। नाउ ईस्टर्न यूरोप में क्या हो रहा था, वैसे जिन कंट्रीज की बात मैं करने वाला हूं वो यूएसएसआर के पार्ट्स तो नहीं थे, फिर भी देखिए 1991 के बाद कुछ tensions and conflicts eastern Europe में भी देखने को मिला दोस्तों। जैसे कि Czechoslovakia split peacefully into two with the Czechs and Slovaks forming independent countries. Czechoslovakia करके कंट्री था, उधर दो मेजर एथनिक कम्युनिटीज थे, चेक्स एंड स्लोवाक्स। तो इन दोनों ने बैठ के डिस्कस किया कि हम अलग हो जाते हैं और दोनों अलग-अलग कंट्रीज भी बन गए, किसी भी तरह का कॉन्फ्लिक्ट उधर नहीं हुआ था। आज के हिसाब से चेक रिपब्लिक एक अलग कंट्री है, स्लोवाकिया एक अलग कंट्री है, ये बात आपको मालूम है। But the most severe conflict took place in the Balkan republics of Yugoslavia. Yugoslavia क्या है? देखिए सेकंड वर्ल्ड वार के बाद युगोस्लाविया करके एक फेडरेशन बना था, फेडरेशन ऑफ 6 कंट्रीज। कौन कौन सा? Slovenia, Croatia, Bosnia and Herzegovina, Serbia, Montenegro and Macedonia. तो इन 6 कंट्रीज के एक फेडरेशन था युगोस्लाविया। फिर 1991 के बाद युगोस्लाविया भी डिसइंटीग्रेट हुआ दोस्तों। युगोस्लाविया में जितने फेडरेशंस थे ना, like Croatia, Slovenia, Bosnia and Herzegovina, ये सब इंडिपेंडेंस डिक्लेयर किए। पर युगोस्लाविया में एक मेजर एथनिक कम्युनिटी थे सर्ब्स, उन्हें यह अच्छा नहीं लगा, तो इस वजह से उधर भी सिविल वार शुरू हो गया दोस्तों। बेसिकली वो ये नहीं चाहते थे कि युगोस्लाविया इस तरह डिसइंटीग्रेट हो। तो सर्ब्स एंड नॉन सर्ब्स के बीच में काफी सारे वायलेंस हुआ, काफी सारे नॉन सर्ब बोस्नियंस का मसैकर हुआ। फाइनली नाटो को इंटरवीन करना पड़ा एंड बॉम्बिंग ऑफ युगोस्लाविया हुआ, followed the inter ethnical civil war. अब देखिए दोस्तों, बात यह है ना, ये पूरे इश्यू को एक पैराग्राफ में खत्म कर दिया एनसीईआरटी ने, जबकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है वर्ल्ड हिस्ट्री में, one of the important topics है दोस्तों। ये जो युगोस्लावियन वार है, सर्ब्स एंड नॉन सर्ब्स के बीच में जो वायलेंस चल रहा था, बाद में नाटो का जो इंटरवेंशन हुआ था, फिर इंटर एथनिक सिविल वार हुआ था। ज्यादा डिटेल्स में मैं नहीं घुस रहा हूं दोस्तों, आप ही के लिए बस आप इतना ही समझ लीजिए। अगर एक एक डिटेल में हम जाएंगे फिर कभी खत्म नहीं होगा। एडवांस क्लासेस में आपको पढ़ा दिया जाएगा ये सबके बारे में, ठीक है। बस आप इतना समझ लीजिए दोस्तों, जब सर्ब्स और नॉन सर्ब्स के बीच में प्रॉब्लम्स चल रहा था, वायलेंस चल रहा था, तब नाटो इंटरवेन करता है। वैसे आपको पता होना चाहिए नाटो को नाटो को इंटरवेन करने से यूनाइटेड नेशंस ने मना किया था, फिर भी नाटो उनकी बात नहीं सुन के इधर बॉम्बिंग किया था। तो कुल मिला के कहने का मतलब यह है दोस्तों, पोस्ट सोवियत कंट्रीज के अंदर काफी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, टेंशन्स वगैरह चल रहा था। साथ साथ में ईस्ट यूरोप में भी इसका इंपैक्ट देखने को मिला, इस तरह के डेवलपमेंट्स उधर भी हो रहा था। Now India and post communist countries, post communist countries के साथ India के अच्छे अच्छे रिलेशंस रहा है दोस्तों, पर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिलेशन रहा है रशिया के साथ। India की फॉरेन पॉलिसी का one of the important aspect आप बोल सकते हो relations with Russia. Indo Russian relations are embedded in a history of trust and common interest and are matched by popular perception. जैसे कि India के जो Bollywood हीरोज रहे ना दोस्तों, राज कपूर से लेके अमिताभ बच्चन तक, इन सबको रशिया में फैंस है, रशिया में घर घर तक इनके नाम जानते हैं। अगर आप रशिया में जाओगे आपको घर घर में हिंदी फिल्म सॉन्ग्स भी सुनाई देगा। और India और रशिया का जो विजन है वो एक मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का है। मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर का मतलब क्या होता है, किसी एक कंट्री का डोमिनेंस नहीं होना चाहिए, को एग्जिस्टेंस होना चाहिए सेवरल पावर्स का इंटरनेशनल सिस्टम में। कलेक्टिव सिक्योरिटी होनी चाहिए। कलेक्टिव सिक्योरिटी मतलब क्या है, अगर एक कंट्री के ऊपर कोई अटैक करता है तो ये मान लेना चाहिए कि सारे कंट्रीज के ऊपर अटैक है, मतलब जो अटैक करता है ना उनको सप्रेस करना चाहिए। जैसे कि नाटो का आर्टिकल 6 ये कहता है, ठीक है, कलेक्टिव सिक्योरिटी। ग्रेटर रीजनलिज्म होना चाहिए, मतलब बेसिकली रीजनल कंट्रीज के बीच में अच्छे रिलेशंस होना चाहिए, जैसे कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें रशिया, चाइना, India, पाकिस्तान वगैरह मेंबर्स है। नेगोशिएटेड सेटलमेंट्स होना चाहिए इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स के टाइम पर। सारे कंट्रीज का इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए, किसी भी कंट्री की फॉरेन पॉलिसी में दूसरे कोई कंट्री का इंपैक्ट नहीं होना चाहिए। Decision making through bodies like United Nations को और स्ट्रेंथन करना चाहिए, डेमोक्रेटाइज करना चाहिए। अभी के हिसाब से India और रशिया के बीच में कम से कम 80 बायलैटरल एग्रीमेंट साइन हुआ दोस्तों, जो 2001 में इंडो रशियन स्ट्रैटेजिक एग्रीमेंट का पार्ट बन गया था। वैसे India को रशिया के साथ अच्छे रिलेशंस बना के बेनिफिट्स भी है दोस्तों, जैसे कि कश्मीर इश्यू में हमेशा रशिया India का फेवर में स्टैंड लिया है। रशिया से काफी सारे एनर्जी सप्लाईज India को मिलते हैं। इंटरनेशनल टेररिज्म से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रशिया हमारे साथ शेयर करते हैं, जैसे कि रिसेंटली आपने न्यूज पे पढ़ा होगा, एक टेररिस्ट रशिया में पकड़ा गया जो India के अगेंस्ट अटैक्स प्लान कर रहे थे। फिर सेंट्रल एशिया के लिए एक्सेस मिल जाता है हमें रशिया से, जैसे कि आपने इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के बारे में सुना होगा, जो रशिया को India से कनेक्ट करेंगे थ्रू सेंट्रल एशिया, ठीक है। फिर चाइना के साथ रिलेशंस को बैलेंस करने में रशिया हमारा मदद करता है, ठीक है। Russia stands to benefit from this relationship because India is the second largest arms market for Russia. देखिए रशिया को का, क्या फायदा मिल रहा है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए India सबसे ज्यादा आर्म्स इंपोर्ट करता है रशिया से, तो रशिया का सबसे अच्छा सेल हो जाता है दोस्तों। फिर the Indian military gets most of its hardware from Russia. Since India is an oil importing nation, Russia is important to India and has repeatedly come to the assistance of India during oil crisis. देखिए आपको पता है हमारा जो ऑयल रिक्वायरमेंट है इसका करीब 86 परसेंट, 86% हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, तो हम एक ऑयल इंपोर्टिंग नेशन है। तो जब भी हमारे देश में जब कोई क्राइसिस हुआ है, ऑयल क्राइसिस हुआ है, तो रशिया हमेशा हमें सपोर्ट किया है। अगर आप रीसेंट जियोपॉलिटिकल सिचुएशन से कंपेयर करोगे, आपको पता है रशिया को अभी तक हम रशिया के अगेंस्ट हमने यूनाइटेड नेशंस में भी बात नहीं किया। अभी भी रशिया हमारे एक अच्छा दोस्त है और रशिया यूक्रेन वार जो चल रहा है अभी, उसमें भी यूनाइटेड नेशंस में रशिया के अगेंस्ट जब भी कोई वोटिंग हुआ है, India हमेशा न्यूट्रल स्टैंड लिया है, वोटिंग से अब्सटेन हुआ है। क्योंकि रशिया और India के बीच में जो रिलेशन है ना दोस्तों, ये काफी पुराना है, काफी गहरा है। वैसे इंडो रशिया फ्रेंडशिप ट्रीटी के बारे में आपने सुना होगा, रशिया हमें मदद किया था जब बांग्लादेश लिबरेशन वार हुआ था 1971 में, है कि नहीं? और हमें सबसे चीपेस्ट ऑयल मिल जाता है रशिया से। वैसे हम सबसे ज्यादा ऑयल इंपोर्ट करते हैं Iran, Saudi Arabia, United States of America जैसे कंट्री से, रशिया से बहुत कम हम इंपोर्ट करते थे। फिर भी देखिए रशिया यूक्रेन क्राइसिस के टाइम पर जब वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस इंपोज किया, रशिया से ऑयल खरीदना बंद कर दिया, तब India रशिया से ऑयल खरीदा है। इसके लिए वेस्टर्न कंट्रीज India को काफी क्रिटिसाइज किया है। पर हमने ये बोला दोस्तों, हमें जहां से कम प्राइस में ऑयल मिल रहा है हम खरीद रहे हैं। जब यूरोपियन कंट्रीज रशिया से गैस खरीद रहे हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम इधर ऑयल खरीद रहे हैं, इसमें आपको प्रॉब्लम हो गया। देखिए मैं टॉपिक छोड़ के जा रहा हूं, बस मैं इतना ही बता रहा हूं दोस्तों कि India और रशिया के बीच में जो रिलेशन है हमेशा गहरा रहा है। वैसे गवर्नमेंट ऑफ India का प्लान ये भी है दोस्तों, रशिया, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान जैसे कंट्री से एनर्जी इंपोर्ट्स को इंक्रीज करने का। वैसे आपने तापी पाइपलाइन के बारे में सुना होगा, Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, India. Basically Turkmenistan से India ऑयल इंपोर्ट करेंगे पाइपलाइन के थ्रू। तो तुर्कमेनिस्तान से पाइपलाइन जाएगा अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान से पाकिस्तान जाएगा, पाकिस्तान से India आएगा, ठीक है। तो ये सारे प्लान है, अभी तक ये कंप्लीट नहीं हुआ है। तो India का प्लान है रशिया, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान जैसे कंट्री से एनर्जी इंपोर्ट्स को इंक्रीज करने का। Cooperation with this republics includes partnership and investment in oil fields. काफी सारी इंडियन कंपनीज इन कंट्रीज में ऑयल फील्ड्स में इन्वेस्ट किया है। Russia is important for India's nuclear energy plans and assisted India's space industry by giving, for example, cryogenic rocket when India needed it. आपको ये पता होगा बात कि शायद आपने वो मूवी देखी होगी, कौन सा, रॉकेटरी, उसमें दिखाता है ना क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी रशिया हमें सप्लाई किया था। वैसे भी ये जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में रशिया हमेशा India का मदद किया है, जैसे तमिलनाडु में जो कूडनकुलम रिएक्टर है उसमें रशियन टेक्नोलॉजी हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। Russia and India have collaborated on various scientific projects also. तो बेसिकली कुल मिला के देखिए रशिया एंड India के बीच में कोऑपरेशन कोलैबोरेशन हमेशा रहा है दोस्तों, और अभी भी चल रहा है। काफी सारे रशियन टेक्नोलॉजी हम यूज कर रहे हैं, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी हुआ। तो पोस्ट सोवियत यूनियन कंट्रीज में सबसे अच्छा रिलेशन India का रशिया के साथ रहा है। वैसे दूसरे कंट्रीज के साथ भी India का रिलेशन कोई बुरा नहीं है, फिर भी सबसे अच्छा आप बोल सकते हो रशिया से। Finally flashback, India and the USSR. इधर India एंड द यूएसएसआर के बीच में जो रिलेशनशिप रहा है दोस्तों उसके बारे में बताया है दोस्तों। वैसे India एंड यूएसएसआर के बीच में एक मल्टी डायमेंशनल रिलेशनशिप रहा है, अलग-अलग डायमेंशंस में रिलेशनशिप है, जैसे कि इकोनॉमिक है, पॉलिटिकल है, मिलिट्री है, कल्चरल है। तो कोल्ड वार के टाइम पर हमेशा वेस्टर्न अलायंस India को क्रिटिसाइज करता था कि India सोवियत कैंप का पार्ट है, वेरास India तो नॉन अलाइन मूवमेंट का पार्ट था। पर देखिए कोल्ड वार के बीच में Indo USSR friendship treaty sign हुआ था, ये बात आपको मालूम होगा। तो इस वजह से काफी सारे क्रिटिसिज्म फेस करने को भी मिला है। तो सबसे पहले इकोनॉमिक देखिए, Soviet Union assisted India's public sector companies at a time when such assistance was difficult to get. देखिए जैसे हम इंडिपेंडेंट हुए तो हमारे सामने बहुत सारे चैलेंजेस था, हमें धीरे-धीरे इंडस्ट्रीज शुरू करना था, तो उस वक्त दूसरे कंट्री से कोई असिस्टेंस मिलना, हेल्प करना मुश्किल था। उस वक्त सोवियत यूनियन ने हमारा हेल्प किया दोस्तों। अगर आप देखोगे जितने स्टील प्लांट्स है, भिलाई, बोकारो, विशाखापट्टनम और मशीनरी प्लांट्स है like Bharat heavy electricals limited, ये सब में सोवियत यूनियन ने हमें टेक्निकल असिस्टेंस प्रोवाइड किया दोस्तों। Soviet Union even accepted Indian currency for trade when India was short of foreign exchange. जब हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स नहीं थे, मतलब फॉरेन परचेज के लिए, तब सोवियत यूनियन उस वक्त इंडियन करेंसी तक एक्सेप्ट किया था। फिर देखिए political, the Soviet Union supported India's position on the Kashmir issue in the UN. ये मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। सोवियत यूनियन हमेशा India के फेवर में रहा है दोस्तों कश्मीर इश्यू में। इवन यूनाइटेड नेशंस में जब इसके बारे में बात होती है, सोवियत यूनियन जो एक परमानेंट मेंबर था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का, वो हमेशा India के फेवर में बात किया है। It also supported India during its major conflicts, especially during the war in war with Pakistan in 1971. इधर बांग्लादेश लिबरेशन वार की बात हो रही है दोस्तों, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया कि बांग्लादेश लिबरेशन वार के टाइम पर रशिया हमारा हेल्प किया था, ठीक है। India too supported Soviet foreign policy in some crucial but indirect ways. India भी सोवियत की फॉरेन पॉलिसीज के सपोर्ट में रहा है दोस्तों। जैसे कि अभी आप देख रहे हो रशिया जो सोवियत यूनियन का एक सक्सेसर कंट्री है, तो उन्हें भी हम सपोर्ट करते हैं उनकी फॉरेन पॉलिसीज में। जैसे कि रशिया यूक्रेन वार में हमने हमेशा न्यूट्रल स्टैंड लिया है, कभी भी रशिया के अगेंस्ट कुछ नहीं बोला है। तो कोल्ड वार के टाइम पर भी सोवियत यूनियन की जो फॉरेन पॉलिसीज थी ना, उसके अगेंस्ट India कभी बात नहीं करते थे। तो इनडायरेक्टली India भी सोवियत यूनियन को मदद किया है। फिर आप मिलिट्री देखिए, India received most of its military hardware from the Soviet Union at a time when few other countries were willing to part with military technologies. देखिए कोल्ड वार के टाइम पर अगर आप देखोगे ना, कि कोई भी कंट्री किसी भी कंट्री को मिलिट्री टेक्नोलॉजीज वगैरह देता नहीं था, पर उस वक्त सोवियत यूनियन काफी सारे मिलिट्री हार्डवेयर India को सप्लाई किया है दोस्तों। India सोवियत यूनियन के साथ वेरियस एग्रीमेंट्स भी साइन किया है दोस्तों मिलिट्री इक्विपमेंट्स जॉइंटली प्रोड्यूस करने के लिए। फिर कल्चर अगर आप देखोगे, Hindi films and Indian culture काफी पॉपुलर, पॉपुलर थे सोवियत यूनियन में। अभी भी रशिया में इंडियन एक्टर्स वगैरह पॉपुलर है दोस्तों। ये large number of Indian writers and artist visited the USSR also. उस वक्त जब यूएसएसआर था काफी सारे इंडियन राइटर्स आर्टिस्ट वगैरह यूएसएसआर विजिट भी करते थे, तो कल्चरल कोलैबोरेशन भी था India और यूएसएसआर के बीच। तो दोस्तों दैट्स इट। तो इससे हमारा चैप्टर 2 द एंड ऑफ बाइपोलैरिटी खत्म हो चुका है। वैसे NCERT की किताब में काफी सारे क्वेश्चंस वगैरह दिया हुआ है दोस्तों, आप आंसर कर सकते हो। जैसे कि देखिए, which among the following statements that describe the nature of Soviet economy is wrong, ये सब आप आंसर कर सकते हो दोस्तों। पूरा चैप्टर हमने खत्म किया है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम चैप्टर 3 शुरू करेंगे, US hegemony in world politics. Till then bye bye, have a nice.